कैसे हो दोस्तों, एक्सीलेंट Classes में स्वागत है आपका आज की हमारे टेस्ट नंबर सेवन में। आज का हमारा टॉपिक है भारत का तट। इससे संबंधित हम प्रश्न करेंगे। आइए पहले हम इस टॉपिक को समझते हैं। तो जिस प्रकार से भारत का तट फिगर में दिखाया गया है, भारत के कुल नौ राज्य तट सीमा पर स्थित हैं। पश्चिम पर पाँच राज्य हैं, क्रमशः गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा और केरल। इसी प्रकार से पूर्वी तट पर तमिलनाडु, आंध्रा, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। यह हो गए हमारे नौ राज्य। अब यहाँ से क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं। सबसे लंबी तटरेखा किसकी है? गुजरात की। आइए इन तटों के बारे में जान लेते हैं कि इन तटों को क्या कहा जाता है। तो गुजरात का जो तट है उसे कच्छ और काट कठियावाड़ कहा जाता है। महाराष्ट्र, गोवा एवं कर्नाटक के तट को कोंकण तट कहा जाता है तथा केरल के तट को मालाबार तट कहा जाता है। इसी प्रकार पूर्वी घाट पर देखें तो तमिलनाडु और आंध्रा के तट को कोरोमंडल तट, उड़ीसा के जो नॉर्थन सेंटर है वहाँ उत्कल तट कहा जाता है। आइए आते हैं आज के हमारे क्विज सेक्शन पर। प्रश्न नंबर वन हमारा बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन से है। तमिलनाडु व आंध्र प्रदेश के तट का क्या नाम है? अभी वर्तमान में ही हमने इमेज के माध्यम से देखा, जैसे आप देख पा रहे होंगे तमिलनाडु और आंध्रा के तट को क्या कहा जाता है यहाँ पर? कोरोमंडल तट। राइट आंसर is a. इसी प्रकार अगर उड़ीसा का तट पूछा जाता तो उत्कल तट होता, केरल का तट पूछा जाता तो मालाबार होता, महाराष्ट्र, गोवा और कर्नाटक का पूछा जाता तो कोंकण होता और गुजरात का पूछा जाता तो कठियावाड़ एवं सौराष्ट्र होता। So right answer is here option A. आते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। हरिकोटा द्वीप किसके निकट अवस्थित है? श्री हरिकोटा द्वीप आंध्र प्रदेश के पुलकट झील के निकट स्थित है। यह द्वीप भारत के अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO, Indian space research organisation का लॉन्चिंग सेंटर भी है, अर्थात यहाँ से उपग्रह का प्रक्षेपण किया जाता है। यह चिल्का झील उड़ीसा के राज्य के पास स्थित है। अब यहाँ पर यह भी प्रश्न बन सकता है कि भारत की खारे जल की सबसे बड़ी झील कौन सी है? उड़ीसा राज्य के निकट स्थित चिल्का झील। हरिकोटा द्वीप किसके निकट है? पुलिकट झील के। तो राइट आंसर is Pulicat झील। आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। यह प्रश्न Madhya Pradesh public service commission pre 2016 का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में पूछा गया है भारत के निम्न तटों में से किस पर औसत समुद्र तल मापा जाता है। यहाँ पर वह हमसे रेफरेंस पूछ रहा है कि किसका रेफरेंस लेकर हम औसत तट की ऊंचाई नापते हैं। राइट आंसर है यहाँ पर तमिलनाडु। जैसे कि आप किसी भी रेलवे स्टेशन को देखते होंगे तो वहाँ पर समुद्र तल से औसत ऊंचाई लिखी होती है, तो अर्थात वह रेफरेंस है। भारत में औसत समुद्र तल चेन्नई तट से नापा जाता है। विशाखापत्तनम बंदरगाह भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है।
जबकि मुंबई प्राकृतिक बंदरगाह है। आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। भारत में सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? उत्तराखंड पीसीएस प्री 2006 का क्वेश्चन है। यह हमने फिगर के माध्यम से भी समझा था स्टार्टिंग में इसको कि भारत की सबसे बड़ी तटरेखा वाला राज्य गुजरात है, जहां पर कच्छ और कठियावाड़ दो सेक्शन हैं। यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट बनता है, जो कच्छ वाला हिस्सा है वहाँ पर लूनी नदी मिट्टी में ही समाहित हो जाती, अर्थात कच्छ का रन जो कि एक दलदली इलाका है, कच्छ का रन एक दलदली इलाका है जिसमें लूनी नदी प्रवाहित हो जाती है। लूनी नदी एक लैंड लॉक अर्थात समुद्र में नहीं मिलती है। आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का सर्वोच्च शिखर सैंडल पीक कहाँ स्थित है? यह प्रश्न एमपीपीसीएस 2015 का क्वेश्चन है। यहाँ पर हमें सैंडल पीक के बारे में बताना है। तो सैंडल पीक हमारा अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह में बंगाल की खाड़ी में स्थित है। जैसे कि आप फिगर में देख पा रहे होंगे, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह चार भागों में विभाजित है: उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान एवं छोटा अंडमान। तो अंडमान द्वीप की सर्वोच्च चोटी सैंडल पीक, जिसकी ऊंचाई 730 मीटर है, यह उत्तरी अंडमान में स्थित है। हमारा राइट आंसर हो जाएगा यहाँ ऑप्शन डी। आते हैं क्वेश्चन नंबर छः पर। प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष किस द्वीप का खंड था? उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में समुद्र तक फैले भारतीय उपमहाद्वीप को विविध नामों से जाना जाता है। बौद्ध ग्रंथों में भारत को जम्बू द्वीप कहा गया है। देखिए, जम्बू द्वीप को आप फिगर से माध्यम से समझ पा रहे होंगे, और आपने अगर रामायण का सीरियल देखा होगा तो उसमें लवकुश एक भजन गाते हैं जिसमें कहते हैं जम्बू द्वीपे भारत खंडे भारत बसी एक नगरी है नाम अयोध्या नाम की। तो वहां पर भारत किसका भाग बताते हैं? जम्बू द्वीप का। So right option is here option B, Jambu Dweep. आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। भारत और श्रीलंका के मध्य कौन सा द्वीप स्थित है? भारत और श्रीलंका के बीच कौन सा द्वीप स्थित है? यह यूपीएससी 2009 का क्वेश्चन है। आइए हम इस प्रश्न को मैप के माध्यम से समझते हैं। देखिए, भारत और श्रीलंका के बीच कौन सा मैप यहाँ पर मैंने अंडरलाइन किया है? रामेश्वरम। तो Rameswaram is here right answer, option C. यहाँ पाक जल संधि भी यहाँ पर है, पाक खाड़ी जैसे जो आप इमेज में देख पा रहे होंगे। रामेश्वरम द्वीप भारत एवं श्रीलंका के मध्य स्थित है। खाड़ी में पंबन द्वीप, मन्नार की खाड़ी में पंबन द्वीप पाया जाता है जो आदमपुल का अंश है। आते हैं क्वेश्चन नंबर आठ पर। पाक जल संधि किन दो देशों के बीच में है? यहाँ पे हमें बताना है पाक संधि किन देशों के बीच में है। आइए हम फिगर के माध्यम से समझते हैं। भारत और श्रीलंका के बीच कौन सी खाड़ी है यहाँ पर? पाक खाड़ी। और भारत और श्रीलंका के बीच यहाँ पर पाक जल संधि है। यहाँ पर बहुत से विद्यार्थी भारत और पाकिस्तान टिक कर देते हैं, जो कि गलत आंसर है। भारत और श्रीलंका के बीच में है पाक जल संधि।
यह यूपीएससी ईपीएफओ 2015 का क्वेश्चन है। यह लक्षद्वीप एवं मालदीव को 9 डिग्री चैनल से अलग करती है। So right answer is here option number A. आते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पर। भारत की सर्वाधिक आबादी वाला द्वीप कौन सा है? Which island having maximum population in India? यह UPSC CDS combined defence services 2013 का क्वेश्चन है। आइए हम इसको डिटेल्स में समझते हैं। जो महाराष्ट्र में हमारा मुंबई है वह बेसिकली सलसेट द्वीप पर है। जैसे कि मैंने आपको फिगर में अंडरलाइन किया है, मुंबई सलसेट द्वीप पर स्थित है और जैसे कि हम जानते हैं मुंबई सबसे ज़्यादा आबादी वाला द्वीप है। यहाँ पर धारावी के बारे में पूछा गया था, धारावी एशिया की सबसे बड़ी मलिन बस्ती है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पर। नदी पर विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? ऑप्शन यहाँ पर नील, अमेजन, ब्रह्मपुत्र और सिंधु। विश्व का सबसे बड़ा नील नदी द्वीप माजुली द्वीप है, जो आइए इस फिगर से समझते हैं। यह नॉर्थ ईस्ट को जूम करके दिखाया गया है। देखिए मैंने जूम करके एग्जैगरेट किया है। असम राज्य में स्थित है यह माजुली द्वीप और यह किस नदी पर स्थित है? ब्रह्मपुत्र नदी पर। तो यह विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। राइट आंसर होगा यहाँ पर माजुली द्वीप, ब्रह्मपुत्र। जैसे असम सरकार ने जिला घोषित किया है तो यह द्वीपीय नदी द्वीप जिला भी कहलाता है। क्वेश्चन नंबर 11 पर आते हैं। भारत की निम्नलिखित जलप्रपातों में कौन सा गोवा में स्थित है? यह M P P C S 2012 का क्वेश्चन है। देखिए कितना रमणीक चित्र यहाँ पर दिखाया गया है। वास्तव में यह पर्यटक स्थल घूमने लायक है। यहाँ बहुत से पर्यटक प्रतिवर्ष आते हैं। चेन्नई एक्सप्रेस आपने मूवी अगर देखी हो तो उसमें भी दूध सागर दिखाया गया है। जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, यह दूध सागर जलप्रपात गोवा में स्थित है। देखिए मैप में भी मैंने इसको लोकेट किया है। यह भी पूछा जा सकता है दूध सागर जलप्रपात किस नदी पर स्थित है, तो इसका राइट आंसर होगा मांडवी नदी। ओके, आते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पर। भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है? तो यहाँ पर हमें यह बताना है किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी है। बैरन द्वीप बंगाल की खाड़ी के अंडमान सागर के पोर्ट ब्लेयर से 135 किलोमीटर दूर नॉर्थ ईस्ट अर्थात उत्तर पूर्व में स्थित है। यह दक्षिण एशिया का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। तो राइट आंसर होगा यहाँ पर बैरन। इस ज्वालामुखी का पहला उद्गार सत्रह सौ सतासी में हुआ था और यह अंडमान आइसलैंड में स्थित है। तो यह भी पूछा जा सकता है कि साउथ ईस्ट एशिया का एक्टिव ज्वालामुखी कौन सा है, तो Barren is right here. Question number तेरह पर आते हैं। सर क्रीक विवाद किन दो देशों के बीच में है? यह Uttarakhand R O A R O दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन है। यहाँ पर सर क्रीक विवाद पूछा गया है किन दो देशों के बीच में है, तो इसका राइट आंसर है यहाँ पर भारत और पाकिस्तान। भारत और पाकिस्तान की इंटरनेशनल लाइन भी पूछी जा सकती है बॉर्डर, तो उसको रेड क्लिफ लाइन कहा कहते हैं।
अगर भारत और चीन के बीच की इंटरनेशनल लाइन पूछी जाए, मैकमोहन लाइन कहते हैं। और यह सर क्रीक विवाद भारत व पाकिस्तान के बीच में है। यह कच्छ के रन के में यह एरिया स्थित है, जो छियानवे किलोमीटर लंबा दलदली इलाका है। क्वेश्चन नंबर चौदह पर आते हैं। केरल का कुट्टनाड़ किस लिए प्रसिद्ध है? Kuttanad is famous for which region? Kuttanad basically Bharat का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है। आइए इसे विस्तार से समझते हैं। क्योंकि स्थल हमेशा समुद्र तल से ऊंचा होता है ताकि जल, समुद्र का जल स्थल तक ना चढ़ पाए, लेकिन स्थल के बीचों बीच कुछ स्थान ऐसे भी होते हैं जो समुद्र तल से भी गहरे हैं, अर्थात वह स्थान भारत केरल का कुट्टानाड़ है। तो यह भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है। तो option B is right here. Question number पंद्रह पर आते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान पर तीन अर्धचंद्राकार समुद्र तट मिल जाते हैं? जैसे कि हम जानते हैं भारत का दक्षिणी हिस्सा जिसे पेनिनसुलर इंडिया कहते हैं, प्रायद्वीपीय भारत कहते हैं, तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ है। पश्चिम में अरब सागर, पूर्व में बंगाल की खाड़ी और नीचे हिंद महासागर। तो जो यहाँ पर ये तीनों भाग मिलते हैं, अरब सागर, बंगाल की खाड़ी और हिंद महासागर, यह कन्याकुमारी पर मिलते हैं। और कन्याकुमारी को किस नाम से जाना जाता है? कैप कैमोरिन के नाम से। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? ऑप्शन डी कन्याकुमारी। तो यह थे हमारे पूर्व वर्षों में आए हुए यूपीपीसीएस। और आते हैं आज के हमारे लकी क्वेश्चन पर, जिसका आंसर देकर आपका नाम कल कमेंट सेक्शन में अनाउंस होगा। तो कल के क्वेश्चन का राइट आंसर दिया है यहाँ पर सोनू कुमार ने, अनुराग सविता ने, विजय राज ने, रोहित कुमार ने और नेहा कुशवाहा ने। इतने लोगों ने राइट आंसर यहाँ पर दिया है। आप भी इसका राइट आंसर दीजिए, कमेंट सेक्शन में आपका कल नाम अनाउंस किया जाएगा। Thank you for watching, have a awesome day. इसी तरह हमारे साथ सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।